मुक्तिपथ।
Your search for the final truth ends here.
प्यारे खोजियों, सभी एक प्रयोग करने वाले हैं। उस प्रयोग में क्या करेंगे, अपने हाथों की हथेलियों को कप्स बनाकर आंखें बंद करके उनके ऊपर रखेंगे ताकि पूरा अंधेरा अंदर दिखाई दे। आंखें बंद हैं और दोनों आंखों पर हाथों को बिना आंखों को दबाए हल्के से ऊपर रखेंगे, अंधेरा भी हो जाए और आप उस अंधेरे को देख रहे हैं, बस उसे जानते रहें। अंधेरा जिस प्रकाश में दिखता है उस प्रकाश में आप बैठे हो। अंधेरे को देखने के लिए भी प्रकाश चाहिए, तेज प्रकाश। हाथ हटाने के बाद आंखों में जो लाल रंग दिखेगा उसे जानते रहो। हाथ हटाने के बाद रोशनी के साथ आंख बंद रखते हुए ही अंदर जो लाली दिखती है उसे जानते रहो। हाथ सभी नीचे करेंगे। आंखों के पीछे से लाली को देख रहे हैं। धीरे धीरे सभी आंखें खोलें। जो किया अब उसे एक छोटी कहानी से समझो। कहानी ऐसी है कि एक राक्षस है चंडालसुर।
अनेक नाम सुनते आए हैं आप राक्षसों के, और कहानियाँ हर ईश्वर के साथ अलग-अलग असुरों को लाकर कुछ समझ दी गई है। नवरात्र की युद्ध में कौन से असुर आते हैं, तो असुरों के लिए अलग-अलग नाम गिनाए जाते हैं। तो कोई एक नाम होता है, पीछे शब्द असुर होता है, मगर चंडाल सुर कहा तो सुर शब्द सुनाई देता है, असुर शब्द होता है। सुर जब डिस्टर्ब होता है इंसान के जीवन में, जब भी सुर डिस्टर्ब होता है तो तनाव आता है, संघर्ष आता है। जब भी जीवन में ऐसा दिखाई दे तो तुरंत खुद को याद दिलाना है कि सुर ठीक करो, थोड़ा रियाज करो। रियाज करना है यानी श्रवण करना है, मनन करना है, पठन करना है, ध्यान करना है। जैसे अभी आप आंखों पर हाथ रखकर रियाज कर रहे थे, छोटी सी एक्सरसाइज जो कर रहे थे आप, वो बता रही है कि ये जानना हो रहा है, इसका अर्थ जानकर कौन स्वयं को प्रकाशित करना चाहता है, कौन सा प्रकाश प्रकाशित होना चाहता है, वो अगर हो गया तो आपका जीवन कैसा होगा। ये मैसेज अगर आप लेकर जाते हैं तो खेल में आप नहीं अटकेंगे। तो चंडाल सुर जो है राक्षस है, और वो राक्षस क्या करेगा, कुछ ऐसे कार्य करेगा जिससे सभी लोग परेशान हो जाएंगे, और फिर कोई अवतार होगा, माता कोई रूप लेगी, उस राक्षस को मारेगी। ऐसी कहानी आपने सुनी है। तो चंडाल सुर पूजनीय कब बन जाएगा? चंडाल सुर पूजनीय कब बन जाएगा? जब उसे सही तरीके से मारा जाएगा। तो विभिन्न कहानियों में आपको कई इशारे मिले हैं, आपको वो इशारा समझने के लिए ये कहानी बताई जा रही है कि गांव है जहां पर लोग रात में चांद की रोशनी में बाहर सोते हैं, और उनके मन में इच्छा ये है कि चांद हमसे बात करे, चांद हमसे बात करे। जब टेलीविज़न नहीं थी तो लोगों की इच्छाएं क्या थी?
आज तो टेलीविज़न बात करती है, लोगों को नींद नहीं आती है तो देर देर तक। मगर जब ये सब नहीं था तब उनके अंदर प्रार्थना उठी, उन्होंने चांद को कहा तुम हमसे बात करो। और चांद ने एक दिन बात शुरू की, और बात शुरू की तो क्या हो गया, जैसे कि कोई कहे आ बैल मुझे मार। तो चांद ने क्या कहा लोगों को, हर रात को सोने से पहले सभी मेरी पूजा करो। चांद ने कहा सभी मेरी पूजा करो, सब गांव के लोग एकत्र हो जाओ। अब सब गांव के लोग एकत्र होते हैं रोज, महिलाएं आरतियां करती है और सभी कोरस में जो पुरुष हैं वो गाते हैं आरती। ऐसी सीन चल रही है। अब सब महिलाएं आई है, तो चांद की फरमाइश बढ़ती जा रही है। पहले 10 मिनट आरती चलती थी, वंदना चलती थी, आराधना चलती थी, संध्या चलती थी। अब क्या हो गया, ये आधा घंटा हो गई। चांद ने कहा 1 घंटा करो, 1 घंटा हो गया। चांद ने कहा 2 घंटा होनी चाहिए, लोगों के लिए मुसीबत हो गई। क्यों चांद ने कहा अगर ये नहीं करते हो तो मैं स्विच ऑफ हो जाऊंगा, ब्लैकआउट हो जाएगा, ब्लैकमेल किया। तो अब बेचारे लोग, उनके लिए तो नई मुसीबत हो गई। कहाँ हम चाहते थे चांद बात करे और कहाँ अब चांद कहता ये नहीं करोगे तो अंधेरा। आप वो जिस वजह से चाहते थे वो तो वजह बाजू रह गई, आप उस अंधेरे की वजह से असुरक्षा बढ़ गई, खेत की, घरों की, चोरों से। अब नई समस्याएं शुरू हो गई। तो उन्होंने देखा कि ये होते होते क्या हो जाए, पूरी रात भर हमें यही करना पड़ेगा और दिन भर सोते बैठेंगे, सूरज आया है और हम सो रहे हैं। तो उन्होंने सूरज को प्रार्थना की कि आप ऐसा कुछ करो ताकि इस मुसीबत से मुक्ति मिले। उन्होंने सूरज को प्रार्थना की और क्षमा मांगी, हम क्षमा चाहते हैं, आपके होते हुए हमने ये गलती कर दी, सूर्य का तेज होते हुए भी हमने ये गलती कर दी। तो उस क्षमा की वजह से नेक्स्ट रिजल्ट क्या आई, सूरज ने उनको कहा कि आप इस इस तरह कार्य शुरू करो। क्या करो, शाम में जब सूरज डूबता है, सीन देखी होगी आपने, समुंदर पानी है और सूरज नीचे उतर रहा है तो लाल होता है पूरा, और आसमान में लाली फैली हुई है।
उस लाली को चारों तरफ जो लालिमा फैल गई है उसको आंखों में भर दो, फिर चांद बंद भी है तो भी आपको उतना दिखाई देगा जितना चांद की रोशनी में दिखाई देता है। चांद को स्विच ऑफ होने दो, उसको बंद होने दो। अब लोगों ने ये काम शुरू किया, अब राइट गाइडेंस आ गया ना, अब डर निकल गया। तो अब उन्होंने हर संध्या को सूरज डूब रहा है वो उसकी लाली अपने आंखों में भर रहे हैं, और फिर रात में वे निश्चिंत है। चांद ने तो अपना प्रयोग किया, बंद होकर बैठा, उसकी खुद की हालत खराब हो गई। चंदासुर <laughs> चंदासुर परेशान हो गया कि अभी कोई वैल्यू नहीं दे रहा है। पहले जो इतनी आरती पूजा हो रही थी सब बंद हो गई। तो उसने जब गलती का एहसास किया तो उसने सूरज को वापस प्रार्थना की, क्षमा याचना मांगी कि क्या किया जाए, कैसे ये कलंक मिटे। तो सूरज ने उसको याद दिलाया कि तुम्हें जो रोशनी थी वो भी तुम्हारी नहीं थी, और तुमने वरदान मांगा। फ्लैशबैक में आप जाकर देखते ना क्या हुआ था पहले, कि चांद ने वरदान मांगा, रोशनी मिली, और उसकी लालच बढ़ी तो उसने कहा कि मुझे बोलने की शक्ति दो। लोगों की प्रार्थना चल रही है, चांद बात करे, और चांद ने कहा कि मुझे बोलने की शक्ति दो ताकि मैं बात कर सकूं। तो कहानी में आप सुनते हो ना, कोई राक्षस कोई भी वरदान मांगता है और तथास्तु कहा जाता है, क्या ऐसा ही हो। बाकी सभी परेशान हो जाते हैं, ऐसा कैसे क्या वरदान दे दिया, अभी तो नई मुसीबत खड़ी हो जाएगी। तो चांद को वरदान मिल गया, भाषा मिल गई उसको। तो अब गांव वालों की हालत खराब हो गई। ये सब फ्लैशबैक में चांद ने रियलाइज़ किया, क्षमा साधना की, तो उसको समझ मिली, ज्ञान का प्रकाश। एक प्रकाश है बाहरी प्रकाश। चांद को जब आंतरिक प्रकाश मिला, ज्ञान का प्रकाश मिला, ज्ञान का प्रकाश यानी Tejgyan, Tejgyan जब उसे मिला तो असुर समाप्त हो गया। अब उस चांद को लोग क्या कहेंगे? सरस्वती चंद्र।
सरस्वती का अर्थ क्या है? ज्ञान की देवी। 9 दिनों में ज्ञान की देवी की पूजा होती है, 3 दिन लक्ष्मी की पूजा होती है, 3 दिन दुर्गा की पूजा होती है। तो ये सब पूजाएं करके असुर को निकालना है। आपके साथ जो असुर जुड़ा हुआ है वो निकल जाए। चांद से जब ये निकल गया तो स्थिति जो विकट हो गई थी वो फिर नॉर्मल हो गई। तो एक कहानी थी, एक काल्पनिक कहानी, मगर आपके लिए इशारा क्या था इसके अंदर? वरदान कोई देता है, यानी एक समस्या क्रिएट कर रहा है, जो समस्या क्रिएट कर रहा है वही फिर उसको हल कर रहा है। समस्या को बनाया, फिर समस्या का तोड़ दिया। नौसिखिया ये करता है तो मूर्खता है। जब कोई वरदान का विद्वान ये करता है, वरदान का विद्वान, तो उसको मूर्खता नहीं, उसको लीला कहते हैं कि ये लीला है। और लीला में क्या कहा गया कि अपने आंखों में क्या भरो, लीला का उल्टा क्या बनता है? लाली। उस लाली को अपने अंदर भरो। लाली माँ क्या है? काली माँ की श्वेत शक्ति, काली माँ की श्वेत शक्ति। काली माता है, उसकी सफेद शक्ति क्या है? श्वेत शक्ति क्या है? पॉजिटिव शक्ति, वो लालिमा। लालिमा को आंखों में भरो, यानी आप जो देख रहे हो ये आपको लीला लग रहा है क्या? जो भी आप देख रहे हो लालिमा को भरो, फिर चांद स्विच ऑफ हो गया है तो भी आपको कोई फर्क नहीं पड़ रहा, यानी आपके कार्य नहीं हो रहे हैं तो भी आपको फर्क नहीं पड़ रहा है। तो क्या हो जाएगा? समस्या को सुलझना पड़ेगा, समस्या को साधना करनी पड़ेगी, चांद को वापस क्षमा याचना करनी पड़ी। और जब वाकई वो साधना कर पाया तब सूरज ने उसको फिर वरदान दिया, सरस्वती के साथ जोड़ा। तो आप सरस्वती के साथ जुड़ रहे हैं तो सरस्वती, सरस नियम आपके जीवन में काम करने लगेगा। सरस यानी सहज, सहजता से, सुर से, ताल से आपके जीवन में चीजें होने लग जाएगी। आप कहेंगे स्मूथ फ्लो में कुछ चीजें आ रही है आपके जीवन में, जानकारी आ रही है, लोग आ रहे हैं, कार्य हो रहे हैं, नहीं हो रहे हैं यानी कहीं पर सरसता नहीं है, सहजता नहीं है। तो कहानी ने इशारा किया, इस लाली को आंखों में भरो। पहला आते ही प्रयोग किया आपने, आंखों पर हाथ रखकर आपको कहा जाता एक सीन देखो, सूरज डूब रहा है, उसकी लाली फैल गई है, उसको आंखों में भरो। तो ये ध्यान का पर्पस क्या था? ये ध्यान करके फिर जब आप आंख खोलो तो आपको लीला दिखाई दे, आपको लाली दिखाई दे। लालिमा, नवरात्रा क्या है? लालिमा के लिए है। आप 9 दिन क्या करोगे? लालिमा के साथ काम करने वाले हो। तो कालीमा की श्वेत शक्ति आपके जीवन में काम करे, उसके लिए आप क्या प्रयोग करने वाले हैं? राक्षसों की वृत्ति समझकर फिर आप साधना करने वाले हैं। लालिमा क्या है? मोक्षमा। कुछ शब्द रहते हैं तो कई बार शब्दों से भ्रम होता है कि ऐसा नाम तो हमने सुना नहीं है, लालिमा, कालीमा सुना है, लालिमा नहीं सुना है। मोक्षमा, क्षमा, मोक्षमा। तो ये लालिमा मोक्षमा है। 9 दिनों के लिए आपको जो काम करना है, मोक्षमा पर काम करना है। तो पहले वृत्ति को समझेंगे। रक्त बीज कैसा राक्षस है, शुंभ निशुंभ कैसे राक्षस हैं। एक राक्षस मरता है, दूसरा तैयार होता है। हमारे जीवन में लकीरें मिटती हैं और नई लकीरें बनती हैं। कुछ लकीरें मिटती नहीं हैं, कुछ लकीरें सिर्फ निष्क्रिय हो जाती है। निष्क्रिय हो गई यानी एक्टिवेट हुई थी, सक्रिय हुई थी। जब लकीरें सक्रिय होती है ना, आपके जीवन में कुछ घटनाएं दिखाई देती है। जो भी घटना दिखती है आपको जो पसंद नहीं आ रही, तो लकीरों को बल मिला है। और लकीरों को बल मौसम की वजह से, मेमोरी से कुछ बातें याद आने की वजह से, मूड बदल जाने की वजह से, मोहल्ला बदलने की वजह से, किसी भी कारण से एक्टिवेट होती है, यानी सक्रिय होती है। अब वो सक्रिय होकर आपके जीवन में घटना चल रही है और आपको ज्ञान ही नहीं है, तो आप क्या करते रहोगे? आप और मन में बीज डालोगे, भाव बीज। रक्त बीज क्यों एक्टिवेट होता है? कौन से भाव बीज हम डाल रहे हैं? आपका रक्त बीज क्या है? एक शरीर का रक्त होता है, मगर आपके जीवन का रक्त बीज क्या है, ये आपको जान लेना है। आपके जीवन का रक्त बीज तो निष्क्रिय होकर फिर वो सक्रिय हो गया, फिर वापस निष्क्रिय हुआ, वापस सक्रिय हुआ। तो एक ही राक्षस को मारने के लिए कितना समय गया?
ये समय न जाए, उसके लिए क्या करना है? इन राक्षसों को समझना है और क्षमा साधना करके उनको हमेशा के लिए मिटा देना है। और न सिर्फ मिटा देना है, रूपांतरण कर देना है। रूपांतरण वाइट लाइट में, जो वाइट बोर्ड पर लकीरें खिंची हुई है ना, तो वो आपने मिटा दी और वो लकीरें भी प्रकाश में कन्वर्ट हो गई, मिटकर वाइट बोर्ड वाइट लाइट में आ गया, वाइट बोर्ड वाइट लाइट में आ गया। ऐसा रूपांतरण संभव है। यानी लकीरें ही आपके आत्मबोध के लिए कारण बन गई। इसलिए महिषासुर की भी पूजा होती है, माता का दर्शन करके आते हैं तो लोग उस राक्षस के मंदिर में भी जाकर दर्शन करते, वरना दर्शन अधूरा है। तो तोलुमन जो कर रहा है, बाद में आप कहेंगे इस वजह से मैंने अंदर डुबकी लगाई, क्योंकि बाहर कुछ दिखता नहीं है, अंदर पर्सन जाता नहीं है। बाहर कोई परेशानी है नहीं, अंदर पर्सन जाता नहीं है। सब राहत है तो इंसान काम करना बंद कर देता है, सब अच्छा अच्छा चल रहा है, पर्सन सोचना बंद कर देता है। फिर एक राहत मिली तो दूसरी टॉपिक पर जाता है, अब इसमें राहत चाहिए, उसमें राहत मिली तीसरी टॉपिक पर जाता है। और सब जगह राहत मिली तो व्यसन करता है और उन व्यसनों से परेशान हो जाता है, फिर उससे राहत चाहिए। तो ये मूर्खता होती जाती है, क्योंकि वो वरदान का विद्वान नहीं है। समस्या क्रिएट करके सॉल्व करना, अगर जो वरदान का विद्वान है उसके लिए तो लीला है, वो तो आनंद लेगा। मगर इंसान कहाँ आनंद ले रहा है? इंसान बड़बड़ करता है, झगड़े करता है और फिर उनको सुलझाते रहता है, तो कहाँ वो आनंद ले पा रहा है? उसके तो रिलेशन दिन ब दिन खराब होते जा रहे हैं, जीवन खराब होते जा रहा है। तो आप इस बात को समझ लें कि कैसे ये लकीरें निष्क्रिय हुई हैं आज, यानी आपके जीवन में पहले जो घटनाएं हो रही थी सब बंद हो गई हैं, मगर वो लकीरें मिट भी जाए। आज तुरंत ऐसी कौन सी घटनाएं हैं जो रिपीट होती हैं, तो क्या रिपीट हो रहा है? कुछ एग्जाम्पल सुन लेंगे तो आपको क्लिक होगा आपके जीवन का क्या है, आपके अंदर कौन सी लकीरें निष्क्रिय हैं मगर वो बीच में एक्टिवेट होती है। तो एग्जाम्पल, एक इंसान जो बार-बार चीज़ों से टकराते रहता है, कभी इस चीज़ से टकराता है, कभी उस चीज़ से टकराता है, एक्सीडेंट्स होते रहते हैं उसके छोटे-मोटे, दिन भर में कुछ बातें छोटी-छोटी चलती रहती है, पाँव फिसला, कोई छोटा एक्सीडेंट हुआ, ये चीज़ से टकराया, वो चीज़ से टकराया, तो एक आधा बार होते रहता है लोगों के साथ, उसमें कोई दिक्कत नहीं है। मगर आप देखेंगे अगर ये बार-बार हो रहा है तो ये जो रक्त बीज है ये जो लकीर है, इसके लिए हम इकाई से क्षमा साधना मांगेंगे, क्षमा साधना करके क्षमा याचना करेंगे। इकाई यानी इंसाफ का ईश्वर, इकाई, इकाई यानी यूनिट है, एक यूनिट है, इक्का है। ताश के पत्तों में जैसे इक्का होता है, तो उसमें आप क्षमा मांगेंगे कि ये रिपीटेडली हो रहा है। सभी के साथ ऐसा नहीं है, कोई देखेगा कि उसके साथ क्या हो रहा है, वो शरीर में ज़्यादा अटक रहा है, शरीर में, शरीर को लेकर उसकी परेशानी है। शरीर में बाल सफ़ेद हो रहे हैं तो उसके लिए परेशानी हो गई, लोग कैसे देखते होंगे मुझे, मेरी ड्रेस ठीक लग रही है कि नहीं, वो अपने शरीर में या दूसरों के शरीर में अटकते रहते। देखो, अपने शरीर के लिए अवेयर होना वरदान है, मगर उस वरदान को लोग अभिशाप बना देते। आप वर्तमान में हो, आप शरीर के साथ हो, तो शरीर की जागृति आपको मदद कर सकती है। शरीर को आप जान रहे हो, मेरा हाथ उठा, मैंने ये चीज़ उठाई, मैंने यहाँ रखी, ये जो होश है ये आपको मदद करता है जीवन में। मगर यही आपके लिए अभिशाप बन गया कि मैं कैसे दिख रहा हूँ, मैं कहीं बुरा तो नहीं दिख रहा हूँ, मेरी ड्रेस का क्या, अरे ये ड्रेस है तो मैं बाहर निकल ही नहीं सकता, लोगों के सामने जा ही नहीं सकता, यानी वो उसके लिए अभिशाप बन गया। शरीर की कुछ खामियां हैं तो उनको लेकर उसका ध्यान उसी पर ही रहता है। मेरे दांत दिख रहे हैं क्या लोगों को, कुछ बुरा तो नहीं लग रहा होगा उनको। तो ये रिपीटेडली हो रहा है शरीर को लेकर, और ये वरदान नहीं बना है। तो आपको इस पर क्षमा साधना करनी है। नौ बातों पर आप क्षमा साधना करेंगे नवरात्र में, जिसमें कुछ अलग-अलग एग्जाम्पल्स आपको बताए जा रहे हैं। मगर शरीर के प्रति अवेयरनेस, अगर आप शरीर नहीं हो ये समझ है, तो आप शरीर को सभी क्रियाएं करते हुए देखो तो आप में नई चेतना जागेगी। और जो छोटे-मोटे प्रॉब्लम होते, चीज़ें हम यहाँ रखते वहाँ रखते और बाद में ढूंढते रहते। कुछ लोगों का ये रक्त बीज है, उनकी चीज़ें गुम ही होती रहती है। अब ये चीज़ ढूंढ रहे हैं, अभी वो चीज़, आप उनको देखोगे कि दिन भर में कुछ ना कुछ चीज़ें ढूंढ ही रहे हैं, ये कहाँ रखा वो कहाँ रखा। तो किसी का गुम होने का रक्त बीज है, तो उसको इस पर करना। अब ये लकीरें मिट जाए, ये जो गुम होने वाली लकीरें हैं ना, ये समाप्त हो जाए, तो वे उस पर साधना करेंगे। कुछ लोगों को दूसरे लोग चीट कर रहे, चीट कर रहे, यानी बार बार उनके जीवन में ये घटना आ रही है कि कोई झूठ बोल रहा है, बार बार झूठ बोल रहा है, चीटिंग हो रही है। तो अगर ये बार बार हो रही है, एक आध बार आपको मालूम पड़ता है फलां पर्सन ने मुझे ये झूठ कहा था, ऐसा किया नहीं, मगर ये रिपीटेडली है आपके जीवन में घटना है, तो ईश्वर से, इकाई से, गुरु को साक्षी रखकर, किसी आदर्श को साक्षी रखकर क्षमा साधना करनी है कि ये हो रहा है, इसमें मेरा भी कंट्रीब्यूशन है, मेरी भी साझेदारी है। ऐसा नहीं कि लोग मुझे चीट कर रहे हैं, लोग ही बुरे हैं। मेरी बॉडी लैंग्वेज क्या है, मेरे विचार क्या है, मेरा कोर थॉट क्या है, उस वजह से ये घटनाएँ रिपीटेडली हो रही है, बार बार हो रही, यानी निष्क्रिय होती है लकीर, वापस से सक्रिय होती है। तो असुर मर रहा है, असुर जाग रहा है। तो अब तभी ये साधना करने वाले ऐसे लोग। और फिर कोई देखेगा कि उसके जीवन में ज़्यादा क्या चल रहा है, धक्का मुक्की चलती है, पुश पुल। जहाँ पर पुश करना है वहाँ पुल होता है, जहाँ पुल करना है वहाँ पुश होता है। कुछ दरवाजे होते हैं ना, अंदर की तरफ ढकेलना है तो लोग बाहर की तरफ खींचते, कुछ दरवाजे होते हैं उनको बाहर खींचना रहता है खोलने के लिए, मगर लोग अंदर ढकेलते रहते। तो जीवन में जब चुप बैठना चाहिए ना, वहाँ बड़बड़ करते, जब बोलना चाहिए वहाँ चुप बैठते। उनको समझता ही नहीं है कि कब बोलना चाहिए कब नहीं बोलना चाहिए। जहाँ चुप रहना चाहिए वहाँ बोल देते, महाभारत हो जाती है। और जहाँ बोलना चाहिए, क्योंकि सामने वाले को मालूम ही नहीं है कि वो गलती कर रहा है, उसको बोलना है, और उसका रिश्ता अच्छा है तो वो बोल सकता है, मगर नहीं बोल रहा है। बच्चों को जब बताया जाना चाहिए उस उम्र में बताया नहीं, बाद में उनकी कंप्लेंट्स करते रहते, बाद में शिकायतें चलती रहती है। तो उन लोगों को ये सेंस नहीं आता है, बार बार उनसे ये गलतियां होती है। धक्का मुक्की जीवन में चल रही है अगर, तो समझ जाना ये रक्त बीज है हमारे जीवन का। तो उसके लिए ईश्वर से क्षमा मांगना है कि मेरे जीवन में जो पुष्पुल चल रहा है, यानी संघर्ष, संघर्ष है, काम जब खत्म होना चाहिए होता ही नहीं है, संघर्ष, तो इसमें मेरी साझेदारी है। ईश्वर को कहेंगे इसके लिए मुझे क्षमा करो, मैं क्षमा प्रार्थी हूँ, मेरी गलती है।
वरना इंसान अपनी गलती मानने को तैयार ही नहीं होता। हाँ मेरी गलती भले अनजाने में हो, भले मेरा कोई कोर थॉट है बचपन से गया है, भले पूर्वजों से आया है, भले माँ बाप की परवरिश से आया है, मगर मेरे अंदर है वो लकीर, तो मैं उस लकीर के लिए क्षमा चाहता हूँ। आप में ये शक्ति है हर लकीर को मिटाने की। इन लकीरों को मिटा दो, उनका रूपांतरण कर लो, तो आप उन लकीरों से मुक्त होने लग जाएंगे। धक्का मुक्की है तो इसके लिए आपको क्षमा साधना करनी है। और कुछ लोग देखेंगे कि उनके जीवन में रिजेक्शन ज़्यादा है, एलिमिनेशन ज़्यादा है। एलिमिनेशन का अर्थ क्या है? एलिमिनेट किया जाता है उनको। मैंने इंटरव्यू में गया, फेल हो गया, यानी इंटरव्यू में सिलेक्ट नहीं हुआ, रिजेक्ट हुआ। पार्टी में सब मित्र आए और आपको इनविटेशन नहीं मिला, आपको लोग अवॉइड कर रहे हैं, तो ये एलिमिनेट किया जा रहा है, रिजेक्ट किया जा रहा है। अलग-अलग जगहों पर कोई बोलता है बार बार एंगेजमेंट टूटती है, कुछ ऐसी बातें हैं जहाँ रिजेक्शन मिलती है तो बुरा लगता है इंसान को। तो बजाय दूसरों पर इल्ज़ाम लगाने के क्षमा साधना करते जाए, फिर उसके मिरेकल्स देखें। जो लोगों के साथ भी ये हो रहा है, जॉब को लेकर, शादी को लेकर, बच्चे नहीं हो रहे हैं उसको लेकर रिजेक्शन मिल रही है, तो वे लोग इस रक्त बीज के लिए, तो हर एक को अपना ढूंढ निकालना है, मेरे लिए क्या है रिपीटेडली हो रहा है, रक्त बीज कौन सा है। और फिर कुछ लोग देखेंगे कि फेल होना, फेलियर होना, फल विफल होना उनके साथ ज़्यादा है, फेलियर ज़्यादा आ रहे, तो वे उसके लिए साधना करने वाले हैं। और कोई देखेगा कि उनके शरीर पर बीमारियां ज़्यादा आती, बार बार छोटी छोटी तकलीफें चली रही है, बीमार होना बार बार हो रहा है, तो ये रिपीटेशन है, यानी इसके लिए मुझे क्षमा साधना करनी है। ऐसा क्यों चल रहा है, क्या इसके पीछे कारण रहेगा? तो ये सब बातें जो आपने सुनी, इस पर अभी आप अपने मन में आपको जो रिकॉल होता है वो करते जाएंगे। सभी की आंखें बंद हैं। जीवन से सभी असरों को समाप्त करने के लिए मोक्षमा लालिमा का आवाहन करेंगे। सारी लकीरें मिट जाएं, सारे असुर समाप्त हो जाएं।
खुद को बताएं, मेरे अंदर कुछ लकीरें हैं जिनकी वजह से ये घटनाएं बार-बार हो रही हैं। इकाई से अपने ध्यान क्षेत्र में इन घटनाओं को लाकर क्षमा मांगनी है। गुरु को साक्षी रखकर अपने आदर्श या किसी जिम्मेदार को, ताकि आप दिल से क्षमा मांगें। हाथ जोड़कर भाव से, हे इंसाफ के ईश्वर, मैं आपका आदर करता हूँ, प्यार करता हूँ। जो लकीरें मेरे जीवन में चल पड़ी हैं, ये निष्क्रिय हो जाएं, समाप्त हो जाएं, रूपांतरित हो जाएं। इनका दोषी कोई और नहीं, मैं हूं। मेरी साझेदारी है जिस वजह से ये चल पड़ी हैं। बिना मेरी साझेदारी के कोई लकीर हानि नहीं कर सकती, तो मैं उन लकीरों के लिए क्षमा प्रार्थी हूँ। मैं याचक हूँ क्षमा का, कृपया मुझे क्षमा करें। मैं दिल से, तहे दिल से माफ़ी मांगता हूँ। Please forgive me, I forgive me. कृपया मुझे माफ़ करो, मैं स्वयं को भी माफ़ करता हूँ। धन्यवाद, धन्यवाद, धन्यवाद। यानी यह काम हो चुका है, इसके लिए आपका बहुत बहुत धन्यवाद। सभी धीरे धीरे आंखें खोलें। लालिमा सभी की आंखों में है।
श्वेत शक्ति, शुभ्र शक्ति, लीला को देख पाए, वरदान भी और वरदान का आनंद भी। तो रक्त बीज नौ जो बताया, नवरात्रा के लिए आपको काम दिया है, इसमें दोषमन जो है, दोषमन कब आदरणीय होता है? जब शमन होता है, क्षमा मन होता है। क्षमा मन बनने के लिए कुछ बातें आपको बताई गई और इसमें नवरात्रा में जो कर्मकांड किए जाते हैं वे हैं आपकी एकाग्रता बनाए रखने के लिए। असल में तो बातें वे थी, उसमें लोग घट स्थापना करते हैं, अपने नाम का सातु बोते हैं, हरी पत्तियां बोते हैं, हरी पत्तियों का बीज बोते हैं। तो शुरुआत वहाँ से करते हैं और फिर लोग जो भी करते हैं वो विगरसली कर पाने के लिए। उपवास कोई करता है, कोई दाढ़ी नहीं बनाएगा, बाल नहीं कटवाएगा, चप्पल नहीं पहनने वाला है, तो ये सब क्या था? आपने ऐसे किरदार भी सुने होंगे। चाणक्य ने अपनी शिखा खोल दी, अपने बाल खोल दिए, चुटिया की गांठ खोल दी। क्यों खोल दी? ताकि कंटिन्यूस याद रहे कि वो किस युद्ध में लगा हुआ है। नवरात्र में आप किस युद्ध में लगे हुए हो, आपको कैसे याद आए, उसका रिमाइंडर। द्रौपदी ने अपने बाल खोल के रखे किस युद्ध की याद दिलाने के लिए। तो ये जो तरीके थे उस वक्त जितनी पूर्ति हो सकती थी लोगों ने किया, अपनी क्रिएटिविटी का भरपूर इस्तेमाल किया। मगर आज भी लोग उसी तरीके से, आज तो कितना बदल चुका है, आज तो क्या नया हो सकता है इस पर कोई सोचता नहीं, क्योंकि डर बैठ गया है। डर डाला गया था ताकि लोग विगरसली करें। डर क्यों डाला जाता है? वरना लोग विगरसली करते ही नहीं है। तो समय के साथ असली बात खो जाएगी तो डर ही उनसे करवाएगा, इसलिए डर दिए गए कर्मकांडों के साथ। मगर मूल बात क्या थी? याद कैसे आए, याद करवाने के वो तरीके थे। तो क्या आज भी वही तरीके इस्तेमाल करने हैं? आज क्योंकि याद करवाने के और तरीके हैं। आज एडवांस टेक्नोलॉजी कैसी है कि आपने लकीर बनाई तो उसका भी एप्लीकेशन में आ गया, क्षमा मांग ली तो उसका भी आपको मिल गया। दिन के एंड में आज इतनी लकीरें बनी थी, इतनी मिट्टी है, अवेयरनेस कैसे बढ़ाई जाए लोगों के अंदर, साधना के साधन कितने आसान होते जा रहे। ये नया जो तरीका है, लोग उसको बिना डर से इस्तेमाल करें, क्योंकि मूल पर्पस क्या है, विगरसली होना, क्योंकि उसकी हैबिट पड़े बॉडी में। 9 दिन कोई करेगा जोरदार तो एक हैबिट ही पड़ जाएगी। अब रिमाइंडर्स मिल ही रहे हैं, नवरात्र समाप्त भी हो गया तो भी पर्सन कर रहा है। तो आज जो आसान हुआ है उसका लाभ हो, और उसके लिए क्या करना है, 9 दिनों में आप ऐसे रिमाइंडर सेट करोगे, घट स्थापना कर रहे हैं इस समझ के साथ, अब मुझे रिमाइंडर्स मिल रहे हैं। तो कुछ बातें आपने कहानियों के द्वारा सुनी और गहरे संकेत पकड़े, और उसमें 9 रक्त बीज कैसे तोड़ने हैं, जो बार-बार हो रही है घटनाएँ, उन लकीरों को समाप्त करने के लिए क्षमा साधना। तो ये क्षमा साधना दिल से, भाव से, तहे दिल से करते जाएंगे, आपको ही फर्क महसूस होते लगेगा।
जब आप ईश्वर से बात करते हैं तो वह प्रार्थना है, और जब ईश्वर यानी मौन आपसे संवाद करता है तो वह आपकी प्रार्थनाओं का जवाब है। कहते हैं ऐसी भी एक आवाज है जो शब्दों की मोहताज नहीं होती। यह आवाज है मौन की, जिसे सुनने से हमें अपनी मूल अवस्था की पहचान होती है, अर्थात अपने असली स्वभाव से शब्द रहित कम्युनिकेशन होता है। ध्यान में यह कम्युनिकेशन करने के लिए और आपकी सभी प्रार्थनाओं का जवाब मौन द्वारा मौन में पाने के लिए sirshree निर्मित मौन संवाद ध्यान शिविर my nature my communication meditation इस ऑनलाइन ध्यान शिविर में आज ही रजिस्टर करें। शिविर दिनांक शनिवार 21 अक्टूबर 2023 सुबह 6 से 9:30 पुनः प्रसारण होगा। रविवार 22 अक्टूबर 2023 दोपहर 1 से 4:30 और गुरुवार 26 अक्टूबर 2023 दोपहर 1 से 4:30। अतः इस आयोजन द्वारा मौन से संवाद करने के सुनहरे अवसर का अवश्य लाभ लें। रजिस्ट्रेशन और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें। धन्यवाद।
सभी को शुभेच्छा। Happy thoughts. क्या आप ऐसा आनंद चाहते हैं जो शाश्वत है और किसी भी इंसान, वस्तु, परिस्थिति या स्थान पर निर्भर नहीं है? क्या आप ऐसा जीवन चाहते हैं जो हर परिस्थिति में उत्साह से भरपूर हो? क्या आप अपने आप से मिलना चाहते हैं जिस वजह से आप इस पृथ्वी पर आए हैं? तो ऐसे जीवन को स्वयं का अनुभव बनाने हेतु रजिस्टर करें महा आसमानी परम ज्ञान शिविर। इस 5 दिवसीय निवासी शिविर में शिविर दिनांक 22 से 26 नवंबर 2023। शिविर स्थान मनन आश्रम, पुणे, महाराष्ट्र। रजिस्ट्रेशन और अधिक जानकारी के लिए संपर्क करें।
इस वीडियो को लाइक और शेयर जरूर करें। साथ ही अपने अभिप्राय हमें कमेंट करके जरूर बताएं। Happy thoughts Tejgyan channel और sirshree Tejgyan चैनल को आज ही सब्सक्राइब करें और लेटेस्ट अपडेट्स सबसे पहले पाने के लिए बेल आइकन को दबाएं। धन्यवाद।